दीपावली की रात करे ये उपाय, सालों भर धन बरसेगा। यानी कि आप जैसे ही दीपावली की रात को इस छोटे से उपाय को कीजिएगा, कभी भी आपको धन की कमी नहीं होगी, सालों भर छप्पर फाड़ के धन बरसेगा। यानी कि जब भी आपको किसी चीज़ की ज़रूरत होगी उसी समय पूरा होने लगेगा, बस महसूस होने लगेगा और कभी भी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। बस आप दीपावली की रात को आप एक सिक्का लेकर के, थोड़ी सी मात्रा में सिंदूर लेकर के, सिर्फ दो मिनट का समय दे करके इस उपाय को कर लीजिएगा, सालों भर धन की कमी नहीं होगी। आइए बताते हैं कैसे करना है इस उपाय को ताकि आप मालामाल हो जाए, आपकी किस्मत चमक जाए। मैं आप सभी को बता दूं कि जो दीपावली होता है साल में सिर्फ एक बार आता है, बार-बार मौका नहीं आता, आता है, इसलिए आप इसको गंवाने मत दीजिएगा, जाने मत दीजिएगा, आप इसका लाभ जरूर उठाइएगा। कैसे करना इस उपाय को आइए बताते हैं। साथ में मैं ये भी बताऊंगा इस वीडियो में कि आपको दीपावली के दिन कौन से काम है जो कि आपको नहीं करना है। कुछ कुछ ऐसे काम हैं कि दीपावली के दिन करने से आपकी परेशानियां बढ़ सकती है और कंगालियां ला सकती है, दिक्कतें आ सकती है, तो आपको उसमें सुधार लाना है, ठीक है ना। आइए बताते हैं। सबसे पहले हम बताते हैं कि आपको इस उपाय को कैसे करना है, सिक्के और सिंदूर वाले उपाय को दीपावली के रात को कैसे करना है ताकि आपकी किस्मत चमक जाए और सालों भर धन की बारिश होती रहे। आइए बताते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम जितने भी वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। सबसे पहले तो आप क्या कीजिएगा, एक सिक्का ले लीजिएगा और थोड़ी सी मात्रा में सिंदूर ले लीजिएगा। एक भोजपत्र कागज़ ले लीजिएगा और उसी पे सिक्का और ये सिंदूर रख दीजिएगा। गंगा जल हो सके तो एक दो बूंद इस पे स्पर्श करा दीजिएगा। लाल कपड़े में इसको लपेट करके माँ लक्ष्मी का नाम लेकर, अपने इष्ट देव का नाम लेकर के आपको क्या करना है, पूरा विश्वास के साथ में। देखिए भक्ति में ही शक्ति होता है, विश्वास के साथ में इसको क्या करना, अपने पर्स में हमेशा हमेशा के लिए रखना है। चमत्कार खुद देखिएगा। अब आइए हम बताते हैं कि दीपावली के दिन कुछ कुछ ऐसे काम है जो कि करने से दिक्कतें आती है, परेशानियां आती है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि कौन सा काम है और आपको कैसे उसमें सुधार लाना है, कैसे रोकना है उसको, आइए बताते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि दीपावली की रात जैसे ही शाम होगा, संध्या होगा, अपने घर में झाड़ू ना लगाए।
थोड़ा सा भी झाड़ू ना लगाए, ठीक है ना। दूसरी बात पे ध्यान दीजिएगा, जैसे ही शाम होगा अपने घर में बर्तन ना माजे दीपावली के दिन। तीसरी बात मैं आप सभी को बता दूं कि जैसे ही शाम होगा उस समय आपको मैं बता दूं कि क्या होता है कि बहुत सारे लोग अपने घर में कूड़ा करकट पहले से रखते हैं और उस समय बाहर ले जा कर के फेंकते हैं। ये काम नहीं करना है, बस इतने बात पे ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आपको पछताना पड़ सकता है। ये बहुत ही अचूक उपाय है, आप सोच समझ कर इसको उपाय को कीजिएगा और जहाँ भी दिक्कत लगे नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी मदद करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।